साक्षी मल्होत्रा आपके हिंदी अनुवादक के रूप में। और कुछ क्षण लग गए हमें लॉगिन करने में, क्योंकि ये जो लिंक है ये नया था और मुझे आशा है कि आपको भी इसी प्रकार की कोई दिक्कत का सामना ना करना पड़ा हो जैसे मुझे करना पड़ा। सभी को नमस्कार है, सभी का स्वागत है आज के सत्र में। आ, मुझे लगता है मरिया जी की जो वीडियो है या उनकी तरफ से जो इंटरनेट है उसमें कुछ दिक्कत है और शायद वो स्क्रीन फ्रीज हो गई है। शायद कुछ तकनीकी समस्या है उनकी तरफ से, तो जरा कुछ क्षण दीजिए और मुझे लगता है कि वो जरूर हमारे साथ कुछ ही क्षणों के अंदर दोबारा हम हमारे साथ जुड़ जाएँगी। हम आपके धैर्य की सराहना करते हैं। जी हाँ, सभी भाषाओं में ऐसा हो रहा है और मरिया जी का जो इंटरनेट है शायद उसमें कोई त्रुटि है, कोई गड़बड़ है, जिसकी वजह से उनकी तरफ से प्रसारण नहीं आ रहा है और हम उन्हें नहीं देख पा रहे या सुन पा रहे हैं। कुछ क्षण का विलंब हो सकता है, कृपया करके आप हमारे साथ बने रहें। मुझे आशा है बहुत जल्द ये वेबिनार आपके साथ हम शुरू करेंगे।
और ध्वनि में समस्या इसलिए आ रही है क्योंकि मरिया जी की तरफ से इंटरनेट में दिक्कत है। कृपया कुछ क्षण हमारे साथ आप बने रहें। धन्यवाद। आपकी सर, आपके धैर्य की हम सराहना करते हैं। ठीक है, तो मुझे लगता है अब शायद जो समस्या थी सो वो बढ़िया हो गई है, उसका निपटारा हो गया है। मुझे आशा है कि आप मुझे देख पा रहे हैं, बेहतरीन रूप से सुन पा रहे हैं। आइए हम आपके साथ मिलकर अगली स्लाइड पर चलते हैं बिना विलंब किए। तो जो हमारा अंतिम वेबिनार था, समरी वेबिनार, उसमें हमने ये कहा था कि जो भागीदार है जब वो संक्रमित हो रहे थे या हस्तांतरण कर रहे थे ब्लॉकचेन में, तब कुछ अंतर उन्होंने देखा बैक ऑफिस में और ब्लॉकचेन खाते में। तो हमने क्या किया, इसके लिए हमने एक तालिका यानी टेबल का निर्माण किया। उन सभी उपयोगकर्ताओं का नाम उसके अंदर है जिनमें उनके बैक ऑफिस और ब्लॉकचेन के बीच में जो मात्रा है उसमें हेर फेर है या वो सामान्य राशि नहीं है, मिलती नहीं है। तो उस अंतर को सुलटाने के लिए जो बैक ऑफिस के विशेषज्ञ हैं वो काम कर रहे हैं उसके ऊपर, और वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ये जो पूरी प्रक्रिया है इसको स्वचालित रूप से कर दिया जाए। देखिए, हमने इसे पहले मैनुअली करने की कोशिश की और इसमें बहुत ज्यादा समय लग रहा था, पर जब हमने देखा कि उस तालिका के अंदर लगभग 800 लोग रूसी समुदाय के लोग हैं और 1500, 1500 जो है वो अंग्रेजी समुदाय से हैं, स्पेनिश में 1000 भागीदार हैं, तो अगर हम मैनुअल रूप से ये जो अंतर है इसको सुलटाने की कोशिश करेंगे तो इसमें बहुत ज्यादा समय लगता है और मानव संसाधन लगते हैं। तो हमने क्या किया, हमने ये सोचा कि जो हर भागीदार है उनके बैक ऑफिस के अंदर हम एक बटन डालेंगे जो कि होगा रिफ्रेश या अपडेट योर बैलेंस, यानी अपने बैलेंस को रिफ्रेश करें या अपडेट करें। तो जिस तरह से हमने उस पृष्ठ पे जहां पे सीड फ्रेज को उत्पन्न किया था पोर्टफोलियो अनुभाग में, वहीं पे आपको रिफ्रेश बैलेंसेस का बटन केवल एक बार देखने को मिलेगा। तो आप में से वो प्रत्येक व्यक्ति जिसने वो तालिका को भरा है या जिसने समर्थन सेवा पे अपनी डिटेल दी है और जिन्हें ये लगता है कि यकीनन उनके जो बैलेंस है उसके अंदर उतार चढ़ाव है, आप में से प्रत्येक व्यक्ति उस बटन पे क्लिक कर सकता है। और ऐसे में क्या होगा, जो बैक ऑफिस है वो ब्लॉकचेन के ऊपर वो जो ट्रांजैक्शन है उसे भेजना शुरू कर देगा।
कि कैसे हम बोले, जो अपनी अंतिम मंजिल तक नहीं पहुँच पाए, जो जो अंक हैं वो नहीं पहुँच पाए। तो ऐसा अंतर क्यों है हमारे ब्लॉकचेन और बैक ऑफ़िस में? क्योंकि हमारे बैक ऑफ़िस में कई सारे पैकेजेस हैं। ऐसे पैकेज हैं जो जिसमें शामिल थे CRU अंक। वो CRU अंक जो कि आपको प्राप्त हुए थे विपणन योजना यानी मार्केटिंग प्लान के तहत। और जब आपने ईआईपी को खरीद किया था तो वो उसके साथ CRU अंक आपको मिले थे। तो इस प्रकार के कई सारे पैकेजेस कंपनी ने शुरुआत की थी। और जब ये सभी पैकेज को एक एक करके ब्लॉकचेन पे डाला गया, तब ऐसा हमें लगता है कि कोई स्थानीय यानी टेम्पररी फेलियर वहाँ हो सकता है। और जो उसकी वजह से कुछ कुछ जो एंट्रीज हैं वो शायद उस ब्लॉक के अंदर नहीं हो पाए हस्तांतरण करते हुए, जिसकी वजह से ये जो अंक हैं ये वहाँ नहीं पहुँच पाए अपने ब्लॉकचेन पे अपनी मंजिल तक, और इसी वजह से आपको अंतर देखने को मिलता है। तो जब आप रिफ्रेश बैलेंस बटन पे क्लिक करेंगे, आप ये ना सोचे कि एकदम तुरंत सब कुछ हो जाएगा, आप बस थोड़ा सा समय दीजिए, आप बटन पे क्लिक करें और बटन पे क्लिक करके ये भेजेंगे एक कमांड की तरह बैक ऑफ़िस पर कि मुझे सभी जो बचे हुए ट्रांजैक्शंस हैं वो दे दो, और इसके अंदर कई घंटे लग सकते हैं। तो आप ये देख पाएँगे कि क्या आपके पास जो आपके मिसिंग टोकन है वो आपको हो सकता है अगले दिन देखने को मिले। तो इस प्रकार की जो कार्य क्षमता है, हमारी कोशिश है कि हम इसको लागू करें और शायद सोमवार को हम सुनिश्चित करेंगे कि IT विशेषज्ञ जो हैं वो हमें दिखाएँगे पहले जाँच करने वाले पर्यावरण में, वो पहले हमें जाँच करके दिखाएँगे और अगर सब कुछ बढ़िया रहा तो पहली जून को आपको शायद वो जो बटन है अपने बैक ऑफ़िस में देखने को मिल जाए। लेकिन अगर सब कुछ बढ़िया हो जाता है तो आप ये ना करें कि आप सीधा बस क्लिक करे जा रहे हैं। आप ये याद रखें कि अगर आप क्लिक करते भी हैं तो जो सिंक्रोनाइजेशन है उसमें थोड़ा समय लग सकता है। दूसरे भी भाग है भागीदारों का, जिनको कुछ समस्याएँ हुई हैं, दिक्कतें हुई हैं अपने ब्लॉकचेन को उत्पन्न करने में, और उन्हें बदले में जवाब मिलता है सर्वर एरर का। यानी एक व्यक्ति ने सीड फ्रेज को उत्पन्न करने की कोशिश की और उसको एंटर करने की कोशिश की और फिर उन्होंने क्या देखा, सामने स्क्रीन से जवाब आता हुआ देखा कि यहाँ तो सर्वर एरर है। तो ऐसे लोग जिन्हें सर्वर एरर की दिक्कत हुई और वो समर्थन सेवा पे उन लोगों ने संपर्क किया है, लगभग ऐसे इकतालीस खाते हमारे पास हैं। वो सभी लोग जो कि उस सूची के अंदर शामिल हैं। तो किसी ने ये कहा है कि कोई मुझे सुन नहीं पा रहा है, ऐसा है क्या? पर मेरे को तो बहुत ताज्जुब हो रहा है क्योंकि अंग्रेज़ी कक्ष में तो बहुत बढ़िया ध्वनि आ रही है मरिया जी की, और ऐसी दिक्कत आनी नहीं चाहिए। तो वो जाँच कर रही है इंटरनेट की।
जी हाँ, मरिया जी की ध्वनि बहुत बड़ी और स्पष्ट है। धन्यवाद आप सभी की प्रतिपुष्टि का। और मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों ने समर्थन सेवा पे संपर्क नहीं किया है और अगर अभी भी आपको सर्वर एरर मिल रहा है, अगर अभी भी आप अपनी कुंजी का कुंजी को उत्पन्न नहीं कर पाए हैं, यानी सीड फ्रेज को नहीं आप उत्पन्न कर पाए हैं, तो आपके पास आज और कल है। आप कृपया जाएँ सपोर्ट पर और वहाँ पे अपनी सभी जो आ, समस्याएँ हैं वो उन्हें जाके बताएँ और हमारी जो आईटी विशेषज्ञों की टीम है वो लगातार इस पे काम करेगा। और इसके लिए क्या किया जाएगा कि ये सभी जो भागीदार हैं, जिसमें जो ब्लॉकचेन वॉलेट है, जिनमें वो अपना पहुँच नहीं कर पाए, बना पाए हैं, लेकिन फिर भी उस ब्लॉकचेन में उनके CRU बैलेंस हैं, तो ऐसे में क्या होगा कि ये सभी जो वॉलेट है इसे नलीफाई कर देंगे, यानी जो CRU अंक है वो वहाँ से उठा के लिए जाएँगे और जो नया खाता है उसके अंदर डाला जाएगा और फिर ये जो भागीदार हैं ये अपनी की को दोबारा से उत्पन्न कर पाएँगे, क्योंकि ये सर्वर में दिक्कत थी और जिसकी वजह से जो भागीदार है वो प्रवेश नहीं कर पाए। और वो भागीदार जिन्होंने सीड फ्रेज को सेव नहीं किया अपनी खुद की गलती की वजह से, या ऐसे भागीदार जिनके जो सीड फ्रेज है वो खो गए, उनको उनकी हम मदद नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि किसी ने उनके खाते को हैक कर लिया, उसमें घुस गए हो, कोई और चाहे जायज तरीके से घुसे हो, चाहे बुरे तरीके से या गैर कानूनी रूप से घुसे हो, तो भी हम इसे लोगों की मदद नहीं कर सकते, क्योंकि एक समूह है भारतीय लोगों का जिन्होंने अपने सीड फ्रेज का निर्माण किया। या तो उन्होंने ये सीड फ्रेज के उत्पन्न करने की जो प्रक्रिया है वो किसी और के ऑफिस में की या कार्यालय में की, हम ये नहीं कह सकते, या ये हो सकता है उस, उस उन्होंने किसी की उपस्थिति में ये किया हो। अब जरूरी नहीं है कि उन्होंने किसी नेता के सामने ये किया हो, तो नेता लोग जो हैं वो ऐसा करते तो नहीं है कि चोरी कर ले किसी का सीड फ्रेज, लेकिन ऐसा हो सकता है अगर आपने किसी कंप्यूटर का उपयोग किया हो जो आपका नहीं है और ऐसे भागीदारों की अनपढ़ता का फायदा उठाता हुआ जो अगला संदिग्ध व्यक्ति है उसने शायद फायदा उठा लिया हो। तो अगर किसी व्यक्ति को पता है कि आपके वॉलेट में कैसे प्रवेश करना है अपने सी, आपके सीड फ्रेज के माध्यम से, तो उनको वो पहुँच हमेशा हमेशा के लिए प्राप्त हो जाएगी। हालाँकि यहाँ पर एक तरीका है जहाँ आप निजी कुंजी को बदल सकते हैं अगर आपको शुरुआती समय से सीड फ्रेज के बारे में पता है तो, लेकिन आपको पुराना सीड फ्रेज पता होना चाहिए और तब आप एक नई की का को उत्पन्न कर सकते हैं। लेकिन ये ना ही ब्लॉकचेन पे किया जा सकता है या बैक ऑफिस पे किया जा सकता है, दोनों में से कहीं पे नहीं हो सकता। इसके लिए एक बहुत विशेष कार्यक्षमता लगती है और ये उन लोगों के लिए इस्तेमाल किया जाता है जिन्हें ये पता है कि क्रिप्टो किस तरह से काम करता है। तो वो सभी लोग जिन्होंने निर्माण किया है।
सीड फ्रेज का, वो भी किसी और की मदद से, मैं जानती हूँ कि वो अपने सीड फ्रेज को नहीं बदल पाएँगे। उनके, उनको शायद इतना कंप्यूटर के बारे में जानकारी ना हो। और अगर हमारे भागीदारों ने किसी और की मदद ली है सीड फ्रेज उत्पन्न करने के लिए, और अगर वो किसी तरह से रिस्टोर कर भी लेते हैं, रिस्टोर कर भी लेते हैं अपनी पहुँच को, तो भी उन्हें दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा एक नए सीड फ्रेज के निर्माण को, और तब भी उनका जो पहुँच है ब्लॉकचेन खाते तक, उसको वो हाथ से गवा बैठेंगे। मैंने वाकई में लोगों को देखा है कि लोग अपने बारह अंकों का जो सीड फ्रेज है उसको चैट में लोगों के साथ साझा कर रहे हैं, वो भी सपोर्ट टिकट वालों को दे रहे हैं। और लोग ये कहते हैं अरे हाँ आप अपने अपना सीड फ्रेज दे दीजिए और हम आपकी मदद करेंगे। अरे आपको थोड़ी ना पता है कि चैट में कौन है, क्या पता सामने वाला एक फरिश्ता हो या एक राक्षस हो जो आपकी चीजों को चुरा ले जाए। तो इसलिए आप किसी पे भरोसा नहीं कर सकते हैं इस बात को लेके। तो इसलिए ये जो बारह अंकों का सीड फ्रेज है वो आपकी निजी जानकारी है, किसी के साथ बांटनी नहीं चाहिए। तो ये जो सीड फ्रेज है ये आप खुद से निर्माण कर सकते हैं, एक या दो चीजें ब्लॉकचेन के बारे में जान के, या जो आपके बच्चे हैं या निजी संबंधी लोग हैं जो आपके विश्वास के पात्र हैं, आप उनके साथ ही कर सकते हैं। लेकिन कभी भी कभी भी कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपसे परिचित ना हो या जिस पे आपको भरोसा ना हो, उनके सामने आप सीड फ्रेज को कभी भी जनरेट ना करें। कई ऐसे भी लोग हैं जो कि अपनी टिकट समर्थन सेवा पे भेजते हैं और कहते हैं कि हम ऐसे भागीदारों की श्रेणी में हैं जो कि CRU को WCRU में रूपांतरण नहीं कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास पर्याप्त सीपीयू नहीं है। ऐसे में जो एड यूएनटीबी है उसमें लोगों के पास पर्याप्त कंप्यूटेशन पावर नहीं होती, यानी सीपीयू नहीं होती, और तब उनको दिक्कत आती है। तो जो भी हमारे प्रोग्रामर्स हैं वो इस समस्या को देख रहे हैं। ये एक लहर की तरह त्रुटि कभी सुलट जाती है, कभी दिक्कत आ जाती है। और जो कुछ भागीदार हैं जो चाहते हैं रूपांतरण करना CRU को आठ अप्रैल को, जब ये पहली पहले दिन उपलब्ध हुआ था ये फंक्शन, उन्हें भी शायद कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा हो, क्योंकि वहाँ पे स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट में दिक्कत थी और जो कमीशन थी उसका गणना सही तरीके से नहीं किया गया और जो फ्रोजन आइटम है वो ठीक से कन्वर्टेड नहीं हुए थे। तो आठ अप्रैल से सोलह अप्रैल तक ये सभी जो आइटम है इनके अंदर कुछ कुछ दिक्कतें थी, यानी कि आप ये समझ लीजिए कि कुछ शेष बैलेंस था, रिमेनिंग बैलेंस था जो कि कन्वर्ट नहीं हुआ जब भागीदारों ने कोशिश की अनफ्रीज करने के लिए सभी टोकन को और उसमें एक साल लग सकता है अनफ्रीज होने के लिए। तो जो स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट है, जब वो गणना करता है उन बचे बचे टुकड़ों का, उसके अंदर बहुत ज़्यादा कंप्यूटेशन क्षमता लगती है, शक्ति लगती है और इसी वजह से आपको बार बार ये संदेश देखने को मिलता है कि सीपीयू जो है पर्याप्त नहीं है। लेकिन ये समस्या लाखों लोगों को देखने को नहीं मिली, यानी कि तीन लाख लोगों में से आप ये लगा लीजिए केवल चालीस लोगों को ये दिक्कत का सामना करना पड़ा है। तो ये सामान्य रूप से होने वाली त्रुटि नहीं है, दिक्कत नहीं है। तो ये एक ऐसी समस्या है जो बहुत कम आ, सामने आती है, तो इसलिए इसे संभालना मुश्किल है, क्योंकि जब एक ऐसी त्रुटि होती है जो कि बहुत ही बड़ी मात्रा में लाखों लोगों को उसका सामना करना पड़ता है, तब उसको सुलटाया सुलटाना थोड़ा सरल होता है। लेकिन मान लीजिए अगर कोई दिक्कत केवल कुछ ही खातों में हुई है तो कारण ढूंढना बड़ा मुश्किल होता है कि क्यों जो सीपीयू है वो पर्याप्त नहीं पड़ा, खास करके जब आप CRU को WCRU में रूपांतरण करने का प्रयास कर रहे हैं। तो मंडे यानी सोमवार को जो पहला बॉक्स है उसको उसका शुभारंभ किया गया और इस पे हम लगातार काम कर रहे हैं और मुझे लगता है कि शायद इसमें एक और सप्ताह लग सकता है। हम इसकी जांच करेंगे, हम कोशिश करेंगे कि सभी जो समस्याएं और त्रुटियां हैं हम उनको सुलटा दें आपके लिए, उसका निपटारा करते हैं। आइए अब इस स्लाइड पर हम बात करते हैं जहाँ पे बहुत सारे लोग समर्थन सेवा पे अपनी शिकायत को दर्ज करते हैं और कहते हैं कि उनका जो स्टेकिंग उपहार है CRU से CRU के लिए वो उनके बैक उनके पास नहीं पहुंचा है। जी हाँ, हमारा जो बैक ऑफिस है उसके अंदर जो भी CRU उपहार हैं वो तो सही समय पर पहुंच रहे हैं, लेकिन ये जितने भी CRU पॉइंट हैं ये हमारे जो फाइनेंशियल डिपार्टमेंट है या जो आईटी डिपार्टमेंट वाले हैं उन्होंने वो लगातार उसको भेजा है। लेकिन अगर आप ब्लॉकचेन की बात करते हैं तो आपको लगातार रिफ्रेश करने की जरूरत है। इसके लिए आपको, जैसे मेरी स्क्रीन में आप देख पा रहे हैं, स्टेकिंग CRU से CRU वाले बटन पर जाना है। फिर आपको एक नीला बटन देखने को मिलेगा जिसका नाम है फोर्स अपडेट। यानी कि आप इस बटन को क्लिक करते हैं, यानी आप मजबूर कर रहे हैं सिस्टम को कि वो अपडेट करे। तो ये जो स्क्रीनशॉट है ये दर्शा रहा है कि मेरा अंतिम जो अपडेट है वो 20 दिन पहले हुआ है और 25 मई को मुझे 160 CRU अंक प्राप्त हुए हैं। तो मुझे याद नहीं है ये कौन सी स्टेकिंग थी, लेकिन CRU से CRU की जो स्टेकिंग है यकीनन वो काम करती है। आपको बस याद रखना है कि अगर आपने 25 मार्च को स्टेक किया है तो 25 या 26 इस महीने की या अगले महीने की, आप अपने क्रिप्टो वॉलेट पे जाएं और वहां जाके आप क्लिक करें फोर्स अपडेट बटन पर और उसके बाद आपके जो CRU टोकन है सो आपके बैलेंस में शामिल हो जाएंगे और आप उन्हें पुनः स्टेक कर पाएंगे यूएनटीबी के लिए, या उसका रूपांतरण WCRU में कर पाएंगे, या इसको एक्सचेंज पे भेज पाएंगे। जो भी आपकी वर्तमान वित्तीय स्थिति है और जो आपकी टोकन रणनीति है उसके अनुसार आप किसी भी विकल्प को चुन सकते हैं। तो जहां तक रूपांतरण का सवाल है CRU का, हम देख सकते हैं कि जो हमारे भागीदार हैं वो सक्रिय रूप से अपने CRU का रूपांतरण कर रहे हैं। लगभग 20 बिलियन CRU अभी तक परिवर्तित या रूपांतरण उनका हो चुका है। तो फिलहाल जो कमीशन है वो तो बहुत छोटा है अभी के लिए। अगर आप रूपांतरण करते हैं CRU को WCRU में तो बहुत ही कम फिलहाल कमीशन है और यही लोगों को प्रेरित करता है, खास करके जब आप स्टिक कर सकते हैं WCRU को और बदले में यूएनटीबी भी प्राप्त कर सकते हैं। और जानते हैं क्या भविष्य में लॉयल्टी प्रोग्राम बोनस और प्रॉफिट बोनस भी आपको प्राप्त होगा और ये निर्भर करेगा कि कितने संख्या में आपके पास WCRU है उसके आधार पे आपको ये प्राप्त होगा, ना कि CRU के आधार पे। और एंड्रे होवरोतोव जी ने बोला है कि CRU से जो WCRU का कन्वर्जन का जो कमीशन है ये बढ़ेगा, और पहले ये माना गया था कि ये एक जून को ये बढ़ेगा, पर मुझे लगता है कि ये कमीशन एक जून को नहीं बढ़ाया जाएगा, क्योंकि अभी हमारे पास तीन प्रकार के लोग हैं जिन्हें समस्याओं का सामना करना पड़ा है डिसिंक्रोनाइजेशन का, जो रूपांतरण नहीं कर पा रहे हैं, और ऐसा भी एक छोटा समूह जो कि क्रिप्टो वॉलेट पे नहीं पहुंच बना पा रहे हैं। तो जब तक हम लोग इन सभी समस्याओं को सुलझा नहीं देते तब तक हम कमीशन शुल्क को नहीं बढ़ाएंगे CRU से WCRU के रूपांतरण के लिए। आइए अब हम इस स्लाइड पर अब बात करते हैं वर्तमान रूपांतरण शुल्क क्या है। क्षमा करें, वर्तमान नहीं, जी हाँ, आप देख सकते हैं लेन देन का शुल्क दर यहाँ पर दाईं ओर आप देख सकते हैं कुछ उदाहरण हमने आपके लिए यहाँ लगाए हैं। ये हमारी वर्तमान रूपांतरण का कमीशन शुल्क है और यहाँ पर कुछ कुछ गलतियां हो सकती हैं, जैसे कि मान लीजिए कि किसी व्यक्ति के पास अगर हजार CRU से कम है तो जो कमीशन शुल्क है वो सौ डॉलर तक हो सकता है। तो ये यकीनन एक प्रोग्रामिंग समस्या है, तो इसलिए आप तनाव ना मन में महसूस करें। जब ये नाइन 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 दिख रहा है लगातार या चार बारी नौ दिख रहा है आपको, मेरे को लगता है ये जो कंप्यूटर है सोचता है कि ये तो बहुत बड़ी संख्या है और कंप्यूटर को लगता है ये दस मिलियन से ऊपर है और इसलिए आपसे एक लाख डॉलर का कमीशन चार्ज करने की कोशिश करता है। हमें पता है, हम जागरूक हैं इस समस्या के बारे में और जो प्रोग्रामर्स हैं उन्होंने यकीनन इस प्रकार के कुछ किस्से भी देखे हैं, लेकिन आज नहीं तो कल ये जो त्रुटि है ये सामने आ ही जाती है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप कृपया करके कन्वर्जन पे क्लिक ना करें। अगर आप देखते हैं कि नाइन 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 आ रहा है कन्वर्जन शुल्क, तो आप कृपया करके ये जो CRU है इन्हें आप अपने पास रखें और फिर एक अनलॉकिंग अवधि आएगी और वहां पर आप CRU को अनलॉक कर पाएंगे और ये आपके बैलेंस में शामिल हो जाएगा। लेकिन अगर आप देखते हैं कि किस प्रकार का कमीशन आप प्राप्त करने वाले हैं, किस प्रकार का कमीशन हम भविष्य में भुगतान करेंगे CRU से WCRU के रूपांतरण के लिए, मुझे लगता है कि सौ डॉलर या दस हजार जो CRU है वो शायद आपको लगे कि हाँ ये तो सही है, ये राशि सही है, क्योंकि भविष्य में जो रूपांतरण का शुल्क है वो बराबर हो जाएगा उस अंतर के जो कि अभी वर्तमान CRU एक्सचेंज पे है शुल्क और जो यूजी पे ग्रुप के अंदर CRU का मूल्य है। मैं दोबारा दोहराती हूँ, जो कमीशन शुल्क है वो उस अंतर को कवर करेगा वर्तमान CRU शुल्क जो कि आप एक्सचेंज पे देखते हैं उसमें और WCRU का जो मूल्य है जो आप यूजी पे ग्रुप में देखते हैं, उन दोनों के बीच के अंतर के आधार पर यह कमीशन शुल्क होगा। तो फिलहाल जितने भी एम्बेसडर और आ, सभी अध्यक्षीय परिषद के लोग हैं, प्रेसिडेंशियल काउंसिल के लोग, वो ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि कैसे ये जो कन्वर्जन का शुल्क है इसे धीमे धीमे बढ़ाया जाए, ऐसे नहीं कि अचानक से बढ़ा दें। पहले हमारी कोशिश रहेगी कि इसे पहले बीस प्रतिशत पे बढ़ाएं और फिर चालीस प्रतिशत का जो डिफरेंस है करंट CRU मूल्य और WCRU मूल्य जो कि यूजी पे ग्रुप में है उसका चालीस प्रतिशत होगा और फिर आखिर में हम इसे सौ प्रतिशत कर देंगे। तो फिलहाल अगर अभी भी आप एक दोराहे में हैं और आप निर्णय ले रहे हैं कि आपको क्या अभी ये करना है या भविष्य में करना है, जब ये तो एकदम कमीशन शुल्क जो है आसमान की ऊंचाइयों को छुएगा, तो ये निर्णय आप खुद लें। और जैसे कि मेरे जितने भी प्रोग्रामर्स हैं उन्होंने मुझे ये कहा है कि अगर आपने इसे कन्वर्ट किया है और अगर आपने शुल्क का भुगतान नहीं किया है, मान लीजिए अगर आपने ये निर्णय लिया कि मैं कन्वर्ट अभी कर देता हूँ लेकिन मैं बाद में उसका भुगतान करूंगा, जी नहीं, ऐसे काम नहीं होगा, क्योंकि ये सभी जो शुल्क है ये रिफ्रेश हो जाएंगे और जो नया कमीशन शुल्क है इसको भी रिफ्रेश करके अपडेट किया जाएगा और ऐसे में कई लाखों या मिलियन CRU होंगे एक्सचेंज खाते में। तो ये मान लीजिए ये एक लिम्बो की तरह है, एक ऐसी जगह जहां पर जो CRU है वो इंतजार कर रहे हैं कि हमें आप कब रूपांतरण करेंगे और हम WCRU हो जाएंगे। तो दोस्तों मुझे लगता है आपको जल्दी ये करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने कन्वर्ट पे क्लिक किया और अगर आपने शुल्क का भुगतान नहीं किया है तो ऐसे में।
तो ऐसे में आपको दिक्कत हो जाएगी और आपने इसके लिए आपको जो आपका ब्लॉकचेन वॉलेट है, आप वहाँ पे जाएँगे और वहाँ जाके आप देखेंगे या ध्यान देंगे कि जहाँ पर आपको शायद ऐसा भी दिन आ सकता है जहाँ आपको लाखों डॉलर का भुगतान करना हो बजाय सौ डॉलर के भुगतान करने के। जैसे कि मान लीजिए जहाँ पर आपको दो डॉलर का भुगतान करना है, वहाँ पे अब आप देखेंगे कि अरे हज़ार डॉलर का शुल्क लिया जा रहा है, क्योंकि जो अंतर है CRU और WCRU के शुल्क में उसके आधार पर इसको चार्ज किया जाएगा, तो यह भी आप पे निर्भर करता है। तो जो CRU टोकन जो फ़िलहाल लिम्बो में है, यानी जो इंतज़ार कर रहे हैं कि आप इनको इनको इनका रूपांतरण कर सकें, वो फ़िलहाल तो आपको कोई भी परिणाम नहीं दे रहे, वो तो वहीं पे ऐसे के ऐसे पड़े हैं। तो अगर आप आज इसे कर देते हैं कन्वर्ट, तो ये आपको WCRU में परिवर्तित हो जाएँगे और आप UNTB में इसे कन्वर्ट कर पाएँगे। और वरना आप इसे एक्सचेंज पे भेज सकते हैं और आप देख सकते हैं कि इसका क्या होता है। लेकिन इस स्थिति में ये जो CRU है, ये बीच में फंसे हुए हैं और आप इनके साथ अभी फ़िलहाल कुछ भी नहीं कर सकते हैं। बजाय कि ये CRU आपके हित में काम करें, आपको एक प्रकार की आय दे यूएनटीबी के रूप में, वो इसके बजाय एक लोग जो है दोराहे में है, निर्णय ही नहीं ले पा रहे कि क्या हम कन्वर्जन के लिए भुगतान करें भी या नहीं करें। तो ये जो एक लाख डॉलर है, ये शायद आपके पास वापस आ जाते अगर आप केवल यूएनटीबी को माइन करते और इसे एक्सचेंज पर बेच देते। तो हम लोग दोबारा से उस स्तर पे पहुँच रहे हैं जहाँ पे आ, हमारा ये भाव है कि लोग कितने वित्तीय साक्षर हैं और लोग जो है
और लोग जो हैं यहाँ पर कमीशन के माध्यम पे वो ये सोच रहे हैं कि वो अभी नहीं, लेकिन वो बाद में उसका भुगतान करने के लिए तैयार हैं। ये नहीं सोच रहे हैं कि इतने कम कमीशन के अंदर वो WCRU प्राप्त कर सकते हैं और उनका जो अनफ्रीजिंग का जो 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 समय काल है वो भी शुरू हो जाएगा, उनको लॉयल्टी बोनस भी मिलेगा, प्रॉफिट बोनस भी मिलेगा और ये पैसा जो है, जो जो कुछ महीनों के अंदर जो कमीशन में पैसा दिया है वो वापस आ जाएगा और मैं उसके बाद जो है मैं मुनाफे में होऊँगा। लेकिन लोग ऐसा नहीं सोच रहे हैं और और जो लोग हैं, लोग ये नहीं सोच रहे कि उनके पास पैसे वापस आने वाले हैं, बल्कि वो ये चाहते हैं कि पैसे जो हैं बस वो उनके पास पलक झपकते ही वापस आ जाएँ। तो ऐसा नहीं होगा, आपको अपने डब्ल्यू क्रूज को स्टेक करना पड़ेगा यूएनटीबी के लिए। तो यहाँ पर तो यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि WCRU से स्थानांतरण होगा WCRU का ब्लॉकचेन पर, और ये लगातार प्रक्रिया है जो चल रही है। और हम लोग हमेशा देख सकते हैं कि कि सर्कुलेशन के अंदर, बाजार के अंदर कितने WCRU हैं, और आज की तारीख में 19.5 बिलियन WCRU हैं और 18.5 बिलियन जो CRU, माफ कीजिएगा WCRU नहीं CRU, ये जो हैं ये स्टेक्ड हैं। तो मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि लोग जो हैं वो अपने WCRU को स्टेक क्यों नहीं कर रहे, आप CRU स्टेक नहीं कर रहे। अगर आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं अपने टोकन से तो वो वाकई वो ना तो कोई आय आपको बना के दे रहे हैं और ना कोई मुनाफा बना के दे रहे हैं। और हाँ, ये हो सकता है कि आपका जो पैकेज है, जो राशि है वो बहुत छोटी है, तो आपकी जो UNTB का जो, जो UNTB की जो खनन होगी या जो UNTB का जो स्टेकिंग का जो उपहार होगा वो कम होगा। हो सकता है सिर्फ 20 UNTB आपको मिल रहे हो, पर ये 20 UNTB तो भी तो आपके लिए मुफ्त हैं। और आ, और जब भविष्य के अंदर UNTB का जब मूल्य बढ़ जाएगा तो आप उसको बेच सकते हैं। मैं आपको फिर बता दूं कि जो आप WCRU हैं जो लॉक्ड हैं, उनको आप जो हैं आप उनको स्टेक कर सकते हैं और स्टेकिंग से आप UNTB प्राप्त कर सकते हैं। और अगर आपने यूजीपे के बैक ऑफिस से WCRU प्राप्त किए हैं तो भी आप उनको स्टेक कीजिए। और इसीलिए हमने PDF का पूरा का पूरा आपको कदम दर कदम एक निर्देश पुस्तिका बनाकर दी थी कि किस प्रकार आप CRU से WCRU में परिवर्तित कर सकते हैं और उसको आगे स्टेक कर सकते हैं। और यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर किसी ने जो है ध्यान दिया और कुछ लोगों ने ध्यान नहीं दिया, लेकिन अब हमारे पास टिकटिंग प्रणाली है और यहाँ पर आप देखेंगे कि नीचे की तरफ आपके पास एक प्रश्न चिन्ह है और आप वहां जाएंगे और उसके अंदर आप देखेंगे सारे के सारे जो सबसे ज्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न, और उसके अंदर आपको बताया जाएगा दो फैक्टर ऑथेंटिकेशन, आपके पासवर्ड के साथ कोई दिक्कत है उसके बारे में बताया बताया जाएगा। और अगर कभी पैसा आपने जो है एक्सचेंज में डाला और वो पैसा कभी आपके पास नहीं आया, या आपने निकासी के लिए ऑर्डर डाला और वो पैसा आपके अकाउंट में नहीं पहुंचा, तो यहाँ पर आप जब आप पूरा का पूरा जब तक आप ये जो जो ये प्रश्नोत्तर का जो जो अनुभाग है उसको पूरा नहीं पढ़ेंगे, अगर उसको पूरा पढ़ने के बाद भी अगर आपकी जो जो आपकी दिक्कत है उसमें आपको कोई उत्तर नहीं मिल रहा है तो आप सपोर्ट पे जाएं और वहां पर आप सपोर्ट टीम से बात कर सकते हैं। लेकिन यदि अगर कुछ लेन देन के से आपके पास आपको लेन देन में कुछ दिक्कत हो रही है तो लोग क्या करते हैं, लोग जो हैं वो स्क्रीनशॉट भेजते हैं, लेकिन स्क्रीनशॉट हमारी मदद नहीं करता। एक नंबर होता है जो हैशटैग से शुरू होता है, उस हैशटैग का नंबर हम लोगों को चाहिए होता है। पिछले हफ्ते काफी लोगों ने ये शिकायत की कि ये जो एक्सचेंज है वो फ्रीज हो रही है, लेकिन और लोग कह रहे हैं कि मार्केट सेटिंग्स भी नहीं बदल रही हैं और एक्सचेंज की स्क्रीन जो है वो भी जम सी गई है और उस पर कोई कार्य नहीं हो रहा है। तो हम लोगों ने ये देखा कि कि सभी के पास एक्सचेंज के अंदर एक घंटी बनी हुई है जो यहाँ पर आपको एक तीर से दिखाई दे रही है। अगर आप इनको देखेंगे और अगर इसमें बताता है, बताया जाता है कि आपने कुछ निकासी की, आपने कुछ जमा किया, आपने कुछ ऑर्डर लगाया, तो वो सारी की सारी चीजें आपको यहाँ नीचे इस घंटी में दिखाई देती हैं। और अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर बहुत सारी जो ऐसी ऐसे नोटिस आए हुए हैं जो कि आपने अभी तक नहीं पढ़े। आप यहाँ देख रहे हैं स्क्रीनशॉट में भी तीस नोटिफिकेशंस हैं और जब आ, जब तक आप इसको नहीं पढ़ेंगे तो जो एक्सचेंज है वो फ्रीज हो जाएगी, क्योंकि क्योंकि ये जो एक्सचेंज है वो कोशिश करती है कि ये सारे के सारे जो संदेश आपके पास आ रहे हैं आप उनको पढ़ें और आप उनको प्राथमिकता में रखें। तो यदि आप बहुत सक्रिय रूप से इस एक्सचेंज का इस्तेमाल कर रहे हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो आप इन सभी नोटिफिकेशंस को, इन सभी संदेशों को पढ़ा हुआ स्थिति में रखिए। और यदि आप अगर नहीं ऐसा करेंगे तो ये यहाँ पर घंटी के ऊपर आपकी जो संख्या है नोटिसेस की वो बढ़ती जाएगी और इसीलिए ये जो एक्सचेंज है वो आपकी फ्रीज हो जाएगी, कार्य नहीं करेगी। तो ये ये देखिए, ये भी एक प्रकार का कंप्यूटर के स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है। तो यहाँ पर मैंने ये जो स्क्रीनशॉट जो बनाई है इसके अंदर एक खास चीज का मैंने ध्यान रखा है कि यहाँ पर हम एक प्रेम कि आप यूएसडीटी खरीद सकते हैं ये स्पेयर में और यूएसडीटी बेच सकते हैं। और ये जो टोकन है ये ईओएस ब्लॉकचेन के ऊपर, ईओस ब्लॉकचेन के ऊपर है। आपको मालूम है कि इथेरियम ब्लॉकचेन के अंदर यूएसडीटी टेथर है और जो बिटकॉइन ब्लॉकचेन के अंदर भी जो जो यूएसडीटी है वो ट्रॉन ब्लॉकचेन के अंदर है। अब चूँकि हमारे पास हमारे अपने टोकन हैं तो इसीलिए हम लोग जो यूएसडीटी है हमारा वो ईओएस टोकन है। तो हमारे प्रोग्रामर के लिए ये आसान काम था कि हम लोग ईओएस के अंदर अपना यूएसडीटी टोकन ऐड कर दें, उसको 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 जोड़ दें। लेकिन इस टोकन को ईआरसी 20 के अंदर डालना हमारे लिए मुश्किल था। थोड़ा सा तकनीकी जानकारी है ये। तो ईआरसी 20 पे यूएसडीटी वॉलेट क्या है? तो जब आप आप जब पैसे निकालने की या निकासी करने की कोशिश करते हैं तो उस समय जो निकासी का कमीशन है वो कभी पंद्रह डॉलर हो सकता है, कभी बीस डॉलर हो सकता है, कभी सत्रह डॉलर हो सकता है। और जो एक्सचेंज जो है वो निकासी के सारे के सारे ऑर्डर जो है वो एक घंटे तक अपने पास रखती है। और जैसे ही ये बैच जो एक्सचेंज है, जो निकासी का आवेदन है, तो वो एक्सचेंज जो है वो एक घंटे में भेजती है। तो यहाँ पर जो नेटवर्क की, जो इथेरियम नेटवर्क की जो कमीशन है वो उस हिसाब से उसकी गणना होती है। तो एक घंटा पहले अगर उसकी कमीशन 20 डॉलर थी तो हो सकता है कि एक डॉलर एक घंटे के बाद ये जो कमीशन है ये 40 डॉलर भी हो सकती है। और एक्सचेंज को नुकसान होता है यदि छोटे-छोटे लेन देन या छोटे-छोटे जो ये निकासियाँ हैं ये बहुत ज्यादा हों, और इसीलिए उसको एक घंटे के बैच में उसको निकाला जाता है। तो ये आप देखेंगे तो हमारे जो जितने भी हमारे पास आ, किसी के पास भी एक हज़ार डॉलर से ज़्यादा इथेरियम ब्लॉकचेन के अंदर नहीं है। तो यहाँ पर एक खास एक खास शर्त रखी गई थी ताकि हम लोग निकासी के ऊपर थोड़ा नज़र कर रख सकें। तो अगर हर कोई व्यक्ति पचास डॉलर के ऊपर अगर निकासी करना चाहेगा तो उसके ऊपर 20 या 30 डॉलर की कमीशन लग जाएगी। तो ना तो ये लाभदायक ग्राहक के लिए होगा और ना ही एक्सचेंज के लिए होगा। तो इसीलिए जो कमीशन है वो इथेरियम जो है, इथेरियम की जो कमीशन है वो शायद थोड़ी कम हो गई है, और वो इसलिए क्योंकि इथेरियम का जो मूल्य है वो वापस ऊपर आ रहा है। पहले जो जो निकासी की जो फीस थी वो दशमलव पांच प्रतिशत थी, अब ये घटकर दशमलव एक प्रतिशत हो गई है। और अगर आप U S D T E R C बीस के ऊपर देखते हैं तो इसके ऊपर कुछ जो जो दबाव है वो इथेरियम नेटवर्क के ऊपर है, और हम लोग इसीलिए पता नहीं कर सकते कि कमीशन कितनी लगेगी, और इसीलिए हम लोग अपने पार्टनर्स को, अपने सहभागियों को हम थोड़ा सा नजर रखते हैं कि वो कितना वो जो है निकासी कर रहे हैं। यदि आप पचास डॉलर की आप अगर निकासी करते हैं तो आपको पचास डॉलर की कई बार कमीशन भी लग जाती है। तो अगर कोई ये भी कहे कि एक डॉलर निकासी करना चाहता है तब भी उसको पचास डॉलर की फीस लगेगी। तो अभी तक हमारे ब्लॉकचेन के ऊपर जो ई आर सी ट्वेंटी जो है वो अभी तक अभी तक उसके अंदर उसको उसको जोड़ा नहीं गया है। जब तक ये ये जो मुद्दा है, ये जो जो ये जो दिक्कत है, ये जब तक इसका हम लोग, हम इसका निवारण नहीं कर लेते तब तक हम नहीं करेंगे। हम देखेंगे कि हमारे हमारी एक्सचेंज के ऊपर जो उपयोगकर्ता है उनका उनका क्या रुझान है और उसके बाद हम लोग ये चीजें देखेंगे। ठीक बात है, ये चीजें बाइनेंस के ऊपर नहीं है और हमारे बहुत सारे सहभागी जो हैं वो बाइनेंस के साथ वो उपयुक्त हो गए हैं, उनको आदत पड़ गई है और यूएसडीटी जो है बाइनेंस के ऊपर नहीं है। ये कोरियन या चाइनीज बिटफाइनेक्स जो है वो भी ईओएस के क्रू कॉइन को, कू कॉइन को जो है उसका समर्थन करती है। फिर वहां पर उनके पास कुछ विकेंद्रीकृत टोकन के टोकन भी हैं और वहां से आप जो है क्रिप्टो करेंसी बिट आप खरीद सकते हैं और उसके लिए आपको पुष्टिकरण या सत्यापन की जरूरत नहीं होती। बिटफाइनेक्स में सत्यापन की जरूरत है। तो अगर लोग कहते हैं कि यूनिटेक्स के ऊपर सत्यापन के लिए बहुत समय लगता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने पिछले छह तारीख से मैंने बिटफाइनेक्स के ऊपर सत्यापन के कागज डाले हुए हैं और वो उन्होंने सिर्फ मेरे से मेरा ड्राइवर लाइसेंस मांगा और उसके बाद मेरी बैंक स्टेटमेंट मांगी, मेरा बैंक कार्ड मांगा और और उन्होंने कहा कि आप अपने जो, तो मैंने ये देखा और मैं बहुत आश्चर्यचकित थी और उन्होंने मुझसे ये नहीं पूछा कि मैं कहाँ ब्लॉगिंग करती हूँ और उन्होंने कहा था कि सत्यापन की जो प्रक्रिया है बिटफाइनेक्स पे सात से चौदह दिन लग, लगते हैं और छह मई को मैंने शुरू किया है और 21 मई को मैंने वहां पर एक पत्र भी लिखा है कि मैं अपने सत्यापन का इंतजार कर रही हूं और अभी तक मुझे वहां से कोई जवाब नहीं आया है। और अब आप कहते हैं कि हमारी समर्थन सेवा जो है वो कार्य नहीं कर रही है, तो आप बिटफाइनेक्स के ऊपर जाकर देखिए और देखिए कि उनकी समर्थन सेवा कैसे काम करती है। तो आज जो है सत्ताईस तारीख भी हो चुकी है और वहां पर मुझे कोई नहीं बता रहा कि मेरा सत्यापन अभी तक क्यों नहीं हुआ है। तो अब यूं कहेंगे कि आप एक बहुत ही पुरानी एक्सचेंज के साथ, बिटफाइनेक्स के साथ आप सत्यापन नहीं कर पा रहे हैं और कोई कह रहा है कि यूनिटेक्स के ऊपर सत्यापन जो है वो एक घंटे के अंदर हो गई, तो हो सकता है आपने निर्देश पढ़े क्यों हो, ठीक से सारे निर्देश पढ़े हों, दस्तावेज सही जमा कराए हों, तो ये सारी की सारी चीजें आपकी कोई बहुत देर नहीं लगेगी हमारी एक्सचेंज के ऊपर।
तो बाइनेंस के ऊपर भी वहाँ पर उनका जो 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 सत्यापन की प्रणाली है वो अलग अलग श्रेणियों में बटी हुई है। और अगर आप चाहते हैं कि एक हज़ार डॉलर से नीचे आप अगर कारोबार करना चाहते हैं तो वो वहाँ पर आपको सत्यापन की जो श्रेणी है वो कम है। उसके बाद अगर हज़ार से ऊपर है तो सत्यापन की जो प्रक्रिया है वो थोड़ा वक्त लेती है और थोड़ी सी सख्त है। तो जो ई आर सी ट्वेंटी के जो टोकन्स हैं उसमें एक दिक्कत और भी है। यदि आपके पास कोई ऑर्डर आपका अटक गया, जैसे कि आपने U S D T U S D U के अंदर करेंसी पेयर के अंदर अगर ऑर्डर डाला है और अगर वो अटक गया है तो आप एक टिकट टिकट जारी करिए और उसके अंदर आप लिखिए कि आपका जो ऑर्डर है वो अभी अटक गया है और आप उसके अंदर बताइए कि आपका जो जो ऑर्डर है वो कैंसिल नहीं हुआ था और हमारे प्रोग्रामर जो हैं वो मैनुअली जाकर उस ऑर्डर को कैंसिल कर देंगे। तो ये जितने भी आ, किसी कारणवश अगर आपका ऑर्डर रुक गया है या अटक गया है तो आप एक टिकट जारी कर सकते हैं। और उसी तरह यूनिटेक्स के ऊपर अगर आप सत्यापन करवा रहे हैं और सत्यापन का जो आवेदन है आपका वो विफल हो गया है तो आप यूनिटेक्स को मेल लिख सकते हैं और उसके बाद आपको दूसरा एक मौका मिलेगा जिसमें आपको सारे के सारे दस्तावेज जो हैं आप अपलोड कर सकते हैं। और एक यहाँ पर एक खिड़की है, वहाँ पर एक अनुभाग है एक्सचेंज के अंदर जहाँ पर दस्तावेज या डॉक्यूमेंट्स लिखा हुआ है। और अगर कोई एएमएल अफसर वहाँ से आपसे दस्तावेज माँगता है तो आप जो है वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स वहाँ अपलोड कर सकते हैं। तो आपको सारे के सारे दस्तावेज ईमेल से नहीं भेजने, बल्कि आप अपने अपने व्यक्तिगत अकाउंट से ही आप जो हैं वो आप जारी कर सकते हैं, जो दस्तावेज हैं वो आप अपलोड कर सकते हैं। तो चाहे वो एक क्रिमिनल रिकॉर्ड हो या फिर वो आपका कैरेक्टर प्रमाण पत्र हो, तो चरित्र प्रमाण पत्र हो, तो ये सारी की सारी चीजें अगर ये मांगते हैं तो आप यहाँ पर अपने व्यक्तिगत अकाउंट में आकर यूनिटेक्स में आप उसको आप अपलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ हम लोग जो हैं ये आ, हम लोग सिर्फ एक ईओएस ही अपने पास नहीं रखना चाहते, बल्कि हम लोग ऐसे कार्य करना चाहते हैं जैसे और एक्सचेंजों पे काम होता है। देखिए यूएसडीटी जो है वो यूएसडीटी ही है और जो यूएसडीटी है वो वो हर एक अलग अलग प्रोटोकॉल पे काम कर रहा है, चाहे वो ई आर सी ट्वेंटी के ऊपर है या वो ट्रॉन के ऊपर है। तो ये जब तक हम लोग इस चीज को नहीं अपनाएँगे तब तक यूएसडीटी वाकई जो है वो सफल नहीं होगा। तो आइए हम कार्य योजना बताते हैं आपको मई के महीने के लिए हम लोग ये चाह रहे थे कि ब्लॉकचेन के ऊपर जो जो लॉयल्टी बोनस है वो जो है वो अक्रू हो, यानी कि वो जमा हो। तो हम लोग यहाँ पर उस चीज़ की जो कार्यक्षमता है उसको हम जांच रहे हैं और मैंने कुछ टिप्पणियां भी की हैं और मुझे उम्मीद है कि कल तक ये जो टिप्पणियां मैंने दी थी उस टिप्पणियों को जो है उसको दिखा, उसको मान लिया जाएगा और जो डिविडेंड से आपके जो संबंधित लेन देन है वो अलग से आपके ब्लॉकचेन के ऊपर दिखाया जाएगा और ब्लॉकचेन आप ही के नहीं बल्कि ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर पर भी दिखाई देगा। आज ब्लॉकचेन एक्सप्लोरर आपको ये चीज नहीं दिखाता है, लाभांश के बारे में नहीं दिखाता है, लेकिन देखते हैं कल तक हमारे प्रोग्रामर्स क्या करते हैं और जब तक अपने C R U W C R U में परिवर्तित नहीं कर लेते हैं तब तक हम लोग जब तक ये जो सिंक्रोनाइजेशन के जो जो मुद्दे हैं हम लोग तब तक जो है अपने बोनस को यहाँ जो है ब्लॉकचेन के ऊपर अर्जित नहीं कर पाया कर पाएंगे, अक्रूअल नहीं कर पाएंगे। हम लोग ये एक मौका देना चाहते हैं उन सभी लोगों को जिनके पास क्रू है ताकि वो अपने जो क्रू को परिवर्तन कर लें डब्ल्यू क्रू के अंदर और तभी उन वो जो है वो लॉयल्टी बोनस प्रोग्राम प्राप्त कर पाएंगे। और अप्रैल और मई का जो जो आपका लॉयल्टी बोनस है वो भी शायद जून के मध्य तक सारी चीजें जितनी भी दिक्कतें हैं उन सभी का समाधान निकाल लिया जाएगा। तो आ, मैं आपको बताना चाह रहा चाह रहा था कि ये जुलाई नहीं जून की ही बात हो रही है जो मरिया ने अभी बात की है। और हम लोग जो एक और ग्लोबल यूनिट पे से हम लोग जो फिएट और तो यानी कि यूनिटेक्स के ऊपर जब हम लोग जो है हस्तांतरण कर सकते हैं, बहुत सारे लोगों ने अपने अकाउंट्स जो है वो ग्लोबल यूनिट पे का अकाउंट जो है उसको जोड़ दिया है, उन्होंने लिंक कर दिया है अपना अकाउंट यूनिटेक्स एक्सचेंज के साथ। और बहुत सारे जो सहभागी हैं हमारे चैट के अंदर वो शिकायत कर रहे थे कि मैं अपनी एक्सचेंज से जो है वो डॉलर के रूप में मैं निकासी करना चाहता हूं और मेरे पास अभी तक बैंक कार्ड नहीं है तो मैं क्या करूं। तो मैं ये कहूंगी कि शुरू करने के लिए ग्लोबल यूनिट पे जो है आपको एक आपके पास जो है आप आपको एक वर्चुअल कार्ड खरीदने का मौका देता है और उस वर्चुअल कार्ड को आप एप्पल पे से आप लिंक कर सकते हैं और वहां से आप अपने पैसे की निकासी कर सकते हैं। साथ ही साथ एक मौका और भी है कि आप यूएसडीसी के सिक्के भी खरीद सकते हैं और ये जो यूएसडीसी का जो कॉइन है वो आप एक एक के अनुपात में आप खरीद सकते हैं, यानी कि एक डॉलर का एक यूएसडीसी। और जो बिटकॉइन और एथेरियम की जहां तक अगर हम बात करें तो हाँ, मुझे लगता है कि सबसे बढ़िया तरीका यह है कि जिनके पास यूएसडीयू है वो यूएसडीसी के अंदर उसको उसको परिवर्तित कर सकते हैं और यूएसडीसी के बाद आप जो है उसको वर्चुअल कार्ड पे डाल सकते हैं, खरीदारी कर सकते हैं, या फिर आप जो है भुगतान प्रणाली के अंदर खर्च कर कर उससे वहां से आप जो है आप इथेरियम या या आप जो है बिटकॉइन खरीद सकते हैं। और जो लोग दो हफ्ते या तीन हफ्ते रुक सकते हैं तो उनको यूएसडीटी टोकन का इंतजार करना होगा जो हमारी एक्सचेंज के ऊपर बहुत शीघ्र आ जाएगा। तो उन लोगों के लिए जहां पर W जो CRU का परिवर्तन WCRU के लिए जो अटक गया है तो वो काम उसके ऊपर चालू है और 15 जून तक सारा का सारा जो परिवर्तन का जो भी मसला है, जो भी मुद्दा है, वो उसका निवारण कर दिया जाएगा। तो साथ ही साथ आपको ये बता दें कि कोई भी लॉयल्टी प्रोग्राम के अंतर्गत कोई भी बोनस जो है वो अभी अर्जित नहीं होगा और आपको ये सारी की सारी जानकारी वेबिनार्स के माध्यम से, बैक ऑफिस के माध्यम से आपको दी जाएगी। और एक और चीज आपको बता दूं कि एक्सचेंज के अंदर हमारे पास एक प्रणाली है, टिकट प्रणाली है, और आप लोग एक टिकट का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक टिकट नंबर होगा और आप उस टिकट नंबर को संभाल कर रख सकते हैं। और कुछ हमारे जो पार्टनर हैं वो ये कह रहे थे कि टिकट प्रणाली जो है वो उससे उससे जो सत्यापन की प्रक्रिया है वो वो ज्यादा तेजी से होगी। लेकिन आपको मैं बता दूं कि यदि आप सत्यापन जो है वो ग्लोबल पास से करते हैं तो आप अधीर मत होइए और उस और अधीर होकर आप जो है वो टिकट मत जारी कीजिए। और उसके ऊपर वहां पर आप साथ ही साथ बहुत सारे सहभागियों ने अपने दस्तावेज भी अपलोड कर दिए उस टिकट के साथ। तो मैं आपसे ये आग्रह करूंगी कि आप ऐसे टिकट ना जारी कीजिए। आप टिकट तभी बनाइए जब आपके पास एक ईमेल आता है कि आपकी जो आवेदन है, सत्यापन का आवेदन है, वो विफल हो गया है क्योंकि आपके पासपोर्ट के दस्तावेजों की जो फोटो थी वो ठीक नहीं थी, या आपका जो आ, जो उपनाम है वो किसी राजनेता से मेल खाता है और उसके मामले के अंदर आपसे अधिक यानी कि अतिरिक्त दस्तावेज और मांगे जाएंगे। तो दोस्तों ये हमारी आखिरी स्लाइड थी और आप देख रहे हैं हमारे पास अभी भी सात मिनट हैं। और मैंने यहाँ पर वियतनामी कक्ष से एक प्रश्न देखा था कि लिस्टिंग के ऊपर कि हमारा हम लोग कब दूसरी एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होंगे।
तो अगर आपका सीड फ्रेज यानी कि आपका जो बीज वाक्यांश है अगर वो गुम गया है तो ये गुमा ही रहेगा। अगर आपने उसको वॉलेट के अंदर नहीं डाला है तो आप सपोर्ट से ज़रूर संपर्क साधिए और उनको बताएँ कि क्यों आपका जो जो सीड फ्रेज है यानी कि बीज वाक्यांश है वो आपने खो दिया है। तो हम लोग यहाँ पर आपकी मदद कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने अपने वॉलेट के अंदर पहुँच एक बार भी बना लिया, आप उसके अंदर चले गए हैं और उसके अंदर आपने कुछ कुछ भी लेन देन किया है और और कुछ लोगों ने तो अपने CRU भी स्टे किया है और उसके बाद उन्होंने जो ये बीज वाक्यांश की, जो सीड फ्रेज की जो फ़ाइल थी उसको डिलीट कर दिया है। और उन्होंने उन्होंने एक महिला थी, उन्होंने कहा कि उनके उनके पास फ़ोटो है अपने बीज वाक्यांश की और उन्होंने जब हमने देखा तो उन्होंने गलती से उसको डिलीट कर दिया। वो मॉस्को ऑफ़िस आई और मॉस्को ऑफ़िस के अंदर कुछ लोगों ने उनकी मदद करने की कोशिश की कि वो सीड फ्रेज फिर से वो वो शुरू करें और उसके बाद फिर से सारे के सारे शब्द डालने शुरू किए। लेकिन आपके पास अगर सीड फ्रेज नहीं होगा, बीज वाक्यांश नहीं होगा, तो आप सारी की सारी अपनी दौलत जो है वो खो देंगे बिटकॉइन में। माफ कीजिएगा, जो आपके वॉलेट के अंदर जो भी है वो आप खो देंगे हमेशा हमेशा के लिए। तो अब आपका जो प्रश्न था कि हम लोग और एक्सचेंज पर कब लिस्ट होंगे, तो मैं आपको बता दूँ कि ये इतना आसान कार्य नहीं है। तो इसीलिए अगर तकनीकी तौर के ऊपर हम देखें तो ये बहुत ज्यादा जटिल समस्या नहीं है, लेकिन उसके लिए हमें एक कानूनी राय लेना जरूरी है। हमारी मार्केटिंग जो है, मार्केटिंग पैकेज भी तैयार होना चाहिए। जो मार्केटिंग कंपनी हमारे साथ काम कर रही है वो ये कहती है कि जो हमारा श्वेत पत्र है वो बहुत पकाता है और उन्होंने इन्हीं शब्दों का इस्तेमाल किया है। तो वो इतना खूबसूरत नहीं है जो कि और कंपनियों का जितना श्वेत पत्र, व्हाइट पेपर जो है वो होता है। और इसीलिए उन्होंने हम लोगों को बोला है कि वो हमारे श्वेत पत्र को हम बदल दें ताकि उसके अंदर कम से कम तकनीकी भाषा हो, ताकि जो साधारण लोग हैं, जनसामान्य लोग हैं, वो भी इसको पढ़ सकें और समझ सकें। तो ये चीज हमारे पास एक प्रतिपुष्टि हमारे पास आई है और हमारा जो श्वेत पत्र था उसको बदलने में मुझे लगता है कि बहुत बड़ा कार्य था, बहुत लंबा कार्य था। और हम लोग अभी लिस्टिंग के लिए दूसरी एक्सचेंज के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं।
और ये बातचीत जारी है और ये जो मार्केटिंग गतिविधियां हैं, जो ये विपणन की गतिविधियां हैं, ये थोड़ा समय लेती हैं और मैं ये एक अनुमान लगा सकती हूं कि जून के मध्य तक या जून खत्म होने से पहले पहले हम इन सभी कार्यों को पूरा कर लेंगे। श्वेत पत्र जो है, जो व्हाइट पेपर है, हमारे यूजीपे ग्रुप की वेबसाइट के ऊपर है और क्रिप्टो यूनिट डॉट सीसी के ऊपर भी ये अपलोडेड है। और जो हम लोग बात कर रहे थे कि जो CRU को WCRU में परिवर्तन करने के लिए जो कमीशन को हम लोग बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो अनुपात क्रू का डब्ल्यू क्रू में का जो रेशो या अनुपात है वो वन इस टू वन ही रहेगा और जो कमीशन है वो हम लोग एक बार जनवरी में देख, माफ कीजिएगा, जुलाई में देखेंगे कि उसको बढ़ाना है कि नहीं बढ़ाना है। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे लोग जो हैं वो ये प्रश्न को दोहरा रहे हैं और वो ये प्रश्न है कि वो अपने सत्यापन को बार-बार पूरा करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं और जो ये सत्यापन की प्रक्रिया है जिसके अंदर अगर आपका नाम जो है वो राजनीतिक हस्ती से मिलता रह मिलता है, अगर आपका पहला नाम और उपनाम अगर किसी आपके राजनेता से मेल खाता है या किसी किसी पार्लियामेंट सदस्य से मिलता है, तो इसीलिए ये जो लोग हैं उन लोगों को एक टिकट बनानी चाहिए और उसके बाद हम लोग उनसे अतिरिक्त दस्तावेज मांगेंगे, जैसे कि उनके शादी का प्रमाण पत्र। हो सकता है कि पूरा का पूरा जो नाम है वो किसी राजनेता से मेल खाता हो, लेकिन जब वो आपकी बी आपकी धर्म पत्नी या या आपके पति का जो है वो उनका नाम जो है उसकी पुष्टि करेंगे और वो ये देखेंगे कि जो राजनेता हैं उनके उनके भार्या का नाम अलग है और आपकी भार्या का नाम अलग है या उनके पति का नाम अलग है, आपके पति का नाम अलग है, तो इस प्रकार वो उसकी पुष्टि करेंगे। तो दोस्तों, लिस्टिंग की जहां तक बात करें दूसरी एक्सचेंज के अंदर, तो तकनीकी तौर पर हम लोग कर सकते हैं, लेकिन जो जो सबसे बड़ा जो हम लोगों जो जो हम लोगों को दिक्कत आती है वो ये कि हम लोगों को मार्केट कॉइन कैप का ध्यान रखना पड़ता है। हम लोगों को उन एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट करना है, वो एक्सचेंज जो कॉइन मार्केट कैप में मौजूद है और उनका जो पूरा का पूरा डेटा है, जो पूरा का पूरे आंकड़े जो हैं वो इकट्ठे होते हैं और उनका, उनको दर्शाया जाता है। और इसीलिए हम लोग बहुत ही पेशेवर एजेंसीज के साथ काम कर रहे हैं जो एक साल के अंदर अलग-अलग तरह के टोकन जो हैं वो लिस्ट कराते हैं और वो पिछले पाँच सालों से काम कर रहे हैं क्रिप्टो बाजार के अंदर। उनको पूर्ण रूप से पता है कि किस प्रकार से इसकी लिस्टिंग करनी है और इस पैकेज को विपणन के हिसाब से उस नजरिए से कैसे लॉन्च करना है। तो इसीलिए हम लोग उन पेशेवर एजेंसी के साथ काम कर रहे हैं इस, आ, इस के ऊपर कि हम ये लिस्टिंग जल्दी से जल्दी कर पाएं। और हमारे पास बहुत सारे ऐसे उदाहरण हैं, केस स्टडीज हैं जो कि उन लोगों ने लॉन्च किए हैं बहुत सारे एक्सचेंज के ऊपर और बहुत सारे सिक्कों के अंदर। तो अब यहाँ पर जो आपको लॉयल्टी बोनस का जो प्रश्न है, तो लॉयल्टी बोनस मैं आपको बता दूं कि आपका अर्जित तब होगा जब सभी के लोग CRU से WCRU में परिवर्तन कर लेंगे और उसके बाद लॉयल्टी बोनस जो है वो अर्जित होगा और वो CRU के ऊपर नहीं बल्कि WCRU के ऊपर अर्जित होगा। एक और प्रश्न जो है कि USDU को हम वॉलेट में कैसे कर सकेंगे, तो ये कार्य अभी चालू है और इसके बारे में हम बात करेंगे मई में और जून में, क्योंकि ये जो USDU जो है ये आप आसानी से किसी भी एक्सचेंज पर खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं और आपकी जो, जो तो जो हम लोग चूंकि quantum payment system
quantum payment system का आप उपयोग करते हैं और उसके माध्यम से आप एक्सचेंज खाते को टॉप अप करते हैं, तो इसमें बहुत सारे ऐसे बैंक हैं जिन्होंने क्वांटम के माध्यम से इस पेमेंट को रिजेक्ट किया है, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि ये तो खरीद जो है ये क्रिप्टो की है और जो सभी जारी जो कार्ड हैं वो क्रिप्टो को स्वीकृति नहीं देते हैं। और ये जो प्रणाली है जो कि आ, नहीं इसको समझता है, यूएसडीयू को जो सीधे रूप से नहीं वॉलेट में डालता है, ये एक दिक्कत है। फिलहाल तो क्वांटम कई सारे देशों में लाइसेंस प्राप्त कर चुका है और अंतर्राष्ट्रीय बैंक जो है वो विश्वास करता है इस प्रकार की प्रणाली पे।
और तीन दिन दिए जाते हैं और इस पे एक विस्तृत लाइसेंस प्राप्त किया जाता है। और इसके बाद आने वाले समय में हमें आशा है कि उन लाइसेंस के आधार पर सभी कार्ड को स्वीकृति मिल जाएगी। और जून के अंदर एक कार्य है सभी विशेषज्ञों का, और वो कार्य ये है कि वो सीमाओं को कम करते हैं यूएसटीयू में। तो फिलहाल छह यूएसटीयू हैं जिसको विड्रॉ करना है एक्सचेंज से, लेकिन हमने उनसे अनुरोध किया है कि कृपया करके इन सीमाओं को आप कम कर दीजिए। हमारे जो टोकन है यूएसटीयू उसके लिए आप कम से कम अप टू वन यूएस डॉलर तक ही बस कमीशन लें। तो इसके हिसाब से आप विड्रॉ कर पाएंगे यूएसटीयू को अपने वॉलेट में, ताकि आप रूपांतरण कर सकें CRU का वर्ल्ड CRU में। तो मुझे लगता है कि जून की शुरुआत में जो न्यूनतम राशि है विड्रॉल के लिए यूएसटीयू में वो यकीनन कम हो जाएगी। शायद वो एक तक नहीं पहुंच जाए एकदम से, लेकिन कम से कम दस तक पहुंच जाएगी, ताकि आपका जो डिपॉजिट है वो इकट्ठा ना हो जाए पंद्रह के बाद। तो प्यारे दोस्तों, मुझे लगता है हमारे आज का ये जो सत्र है हम इसके अंत तक पहुंच गए हैं। हमारे पास समय की कमी है और इसलिए हमें आशा है कि अगली बार आपके सभी सवालों का हम जवाब देंगे, या आप समर्थन सेवा से अपने सभी सवाल पूछ सकते हैं। और तब तक मैं आप सबसे यही विदा लेती हूँ और आशा करती हूँ कि आप लोग अपना ध्यान रखेंगे। और इसी के साथ इसी के साथ आपके हिंदी अनुवादक के रूप में हरमीत सिंह जी और मैं साक्षी मल्होत्रा आपसे यहीं विदा लेते हैं। आशा है नए जोश और उमंग के साथ आपके साथ आने वाले सत्र में दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। आपका जीवन और समय मंगलमय और आनंदमय हो। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ धन्यवाद और शुभ रात्रि।